Hello everyone, welcome back to the Rana Academy. So आज के लेक्चर के अंदर हम क्लास टेंथ ICSE का जो चैप्टर फाइव है उसके पार्ट बी की जो एक्सरसाइज है that is exercise 5B, उसके जो बाकी के क्वेश्चंस रह गए थे उनको हम डिस्कस करने वाले हैं। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं।
सो, बात करनी है हमें क्वेश्चन नंबर 16 की। कहता है where will the image be formed if an object is kept in front of a concave lens at a distance equal to its focal length and draw a ray diagram to illustrate your answer. देखिए बहुत ही ज्यादा सिंपल है। सबसे पहले तो आप ये देखिए कि कॉन्केव जो लेंस है वो कुछ इस तरह से आपको दिखाई देता है, राइट। ये देखिए ये आपका हो गया कॉन्केव लेंस, डन। और ये हो गई आपकी प्रिंसिपल एक्सिस। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि हमें पता होना चाहिए कि कहां पे आपका F1 है और कहां पे आपका F2 है। तो कॉन्केव के केस में जो F2 होता है वो यहां पर होता है from the left hand side, और ये हो गया double of the focal length that is 2F2, और यहां पर हो गया आपका F1 और ये हो गया आपका 2F1। अब अगर आप क्वेश्चन को ध्यान से देखो तो वो कह रहा है कि जो आपका ऑब्जेक्ट है उसको रखा गया है in front of a concave. In front का मतलब होता है to the left hand side of the lens, तो इसको फ्रंट कहा गया है और इस वाले हिस्से को बिहाइंड कहते हैं, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। अच्छा, उसके बाद वो कहता है कि at a distance equal to its focal length. तो फोकल लेंथ क्या होता है? The distance between the second principal focus and the optical centre. तो ये आपका फोकल लेंथ हुआ यहां से लेके यहां तक आपका। तो जो आपका ऑब्जेक्ट है वो एक्चुअली में यहां पर रखा हुआ है, तो ये आपका हो गया प्लेसमेंट किसका, आपके ऑब्जेक्ट का। अब हमें क्या करना है, दो रेज ऑफ लाइट लेके जानी है, पहला parallel to the principal axis और दूसरा ऑप्टिकल सेंटर से हम पास करेंगे। तो अगर रे ऑफ लाइट मेरी पैरेलल है प्रिंसिपल एक्सिस के, तो बिल्कुल सेंटर में पहले एक लाइन बना लिया करो, क्योंकि उसी को रेफरेंस में लेकर आप इसको डेविएट या कन्वर्ट जो भी करना है वो आप कर सकते हो। तो ये पैरेलल है। आप जानते हो अगर रे ऑफ लाइट आपकी पैरेलल होगी तो वो अपने पाथ से डेविएट होती है, मतलब डाइवर्ज होती है। मैं थोड़ा सा इसको और क्लैरिटी में बनाना चाहता हूं ताकि आपको अच्छे समझ में आए। आ, एक काम करते हैं, इसको मिटा देता हूं ताकि आपकी ये चीज भी समझ में आए मैं क्या कर रहा हूं। सो देखिए मैं थोड़ा सा ना अपने लिए इसको ऐसा कर रहा हूं, आपको अभी आपको समझ में आ जाएगी मैं कर क्या रहा हूं एक्चुअली में। तो ये देखिए अब बिल्कुल सही है।
तो हो क्या रहा है एक्चुअली में ray of light is parallel to the principal axis, और हमने ये अच्छी तरह से स्टडी किया है कि अगर रे ऑफ लाइट पैरेलल है प्रिंसिपल एक्सिस के तो वो अपने पास से डाइवर्ज करता है, बट वो डाइवर्ज इस तरीके से करेगा कि अगर मैं उसको पीछे के साइड में एक्सटेंड करूं तो वो मेरा F2 से पास होना चाहिए। तो ये बात हमें याद होगी तो हम ये वाला जो क्वेश्चन है आराम से स्टडी कर पाते हैं। दूसरा क्या था, दूसरा ये था कि अगर रे ऑफ लाइट अगर मेरे ऑप्टिकल सेंटर से होके जा रही है, मैं थोड़ा सा इसको और अच्छा बनाने की कोशिश करता हूं, कहां से जाएगी, ये देखिए ऑप्टिकल सेंटर से अगर जा रही है तो बिना किसी डेविएशन के वो आर पार चले जाता है। तो देखो ये एक पॉइंट आपको मिल रहा है जहां पर आपकी एक वर्चुअल इमेज जो है उसकी फॉर्मेशन होगी। तो यहां पर मैं क्या करूंगा, डॉटेड लाइन से उसको रिप्रेजेंट करके ऊपर की तरफ एरो लगा दूंगा। तो अगर ये मेरा ए बी है तो ये हो जाएगा मेरा ए डैश बी डैश, ये मेरा बी है तो ये होगा ए डैश बी डैश। अब वो कह रहा है कि बताइए where will be the image formed, right. तो जो इमेज है वो हमारी कहाँ बन रही है, वो बन रही है, आ, between, between, uh, focus and optical centre 2, या F2 and optical centre 2। पहली बात करेक्टरिस्टिक की बात करें तो आप देख ही सकते हो कि ये जो आपकी इमेज है, पहली बात वर्चुअल है, और अगर ये वर्चुअल है तो ये इरेक्ट भी होगा, और अगर ये, अ, वर्चुअल हो गया, इरेक्ट हो गया। अब आपको पता है कनकेव में जब भी आपकी वर्चुअल इमेज बनी है वो डिमिनिश्ड ही बनी है, तो, अ, डिमिनिश्ड इमेज जो है वो आपको यहाँ पे मिलती है। तो I hope आपको ये वाला जो क्वेश्चन अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। चलिए अब आपको लेके चलता हूँ आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
सो नेक्स्ट क्वेश्चन में कहता है कि draw a ray diagram to show how a converging lens is used as a magnifying glass to observe a small object. So mark on your diagram the foci of the lens and the position of the eye. So ये आपका रिक्वायर्ड आंसर है। देखिए, when you place an object in between focus and the optical center, in that case you are having a virtual erect as well as enlarged image. तो ये आपका रे डायग्राम है और साथ में ये आपका आई है जहां से आप इसको देखेंगे। नेक्स्ट कहता है कि draw a ray diagram to show how a converging lens can form an image of the sun, hence give a reason of, uh, for the term burning glass for a converging lens used in this manner. So देखिए सिंपल सी बात है बेटा कि अगर मेरी रेज ऑफ लाइट पैरेलल हो और कन्वेक्स लेंस रास्ते में रखें तो उस केस में सारे के सारे जो रेज है वो आपकी किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे मीट करती हैं। तो अगर उसी पॉइंट पर अगर मैं पेपर रख दूं तो इतनी ज्यादा ट्रेमेंडस अमाउंट ऑफ हीट बनती है कि वो जो पेपर है उसको बर्न कर देता है, जिसकी वजह से हम उसको एज ए बर्निंग ग्लास भी कहते हैं।
क्लियर? तो आगे देखिए, सो आगे कहता है कि a lens forms an inverted image of an object, क्योंकि इन्वर्टेड की बात करें तो रियल बनेगा, कनकेव तो कभी बना ही नहीं सकता, इसी वजह से ये आपका कॉन्वेक्स आएगा। अब कहता है कि ये रियल है कि वर्चुअल, ऑब्वियस रियल है, अगर इन्वर्टेड है तो रियल होता है। नेक्स्ट में कहता है कि upright and magnified image of an object. पता है क्या बात है, मैं बताता हूं आपको कि लगभग 70% जो स्टूडेंट्स है वो इसका आंसर गलत देंगे, बिकॉज अपराइट को सोच के ना वो एकदम से कहते हैं वर्चुअल हो गया जी, वर्चुअल होगा तो इसको जल्दी से कॉन्केव लिख देते हैं, बट गलत है, ये आपका कॉन्वेक्स है। उसका रीजन क्या है? अरे उसका रीजन ये है क्योंकि ये एक मैग्नीफाइड इमेज है। अगर मैं एक कॉन्केव की बात करता तो उसमें हमेशा डिमिनिश्ड इमेज बनती है, अपराइट बनती है और वर्चुअल बनती है, बट ये मैग्नीफाइड है इसलिए कॉन्वेक्स होगा। हाँ, कहते हैं इसका डायग्राम बनाओ तो ये इसका डायग्राम है, देख लीजिए। अब इसमें क्या हो रहा है कि मैग्नीफाइड, इरेक्ट और वर्चुअल इमेज बन रही कि नहीं बन रही है ना, तो यही इसका रिक्वायर्ड आंसर है। सो नेक्स्ट में कहता है can a concave lens form an image of size 2 times that of the object? Answer है नो। एंड रीजन क्या है कि when a ray of light pass through a concave lens, it diverge, it diverge, due to which image formed by concave lens is diminished. आपको मैंने रे डायग्राम में भी दिखाया था ना कि, अ, कॉन्केव केस में क्या होता है कि जो रे ऑफ लाइट होती है जैसे स्ट्राइक करती है डाइवर्ज हो जाती है अपने पास से, जिसकी वजह से जब भी इमेज बनती है वो डिमिनिश बनती है। तो 2 times that of the object तो कभी भी नहीं हो सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहता है कि give two characteristic of the image formed by a concave lens. तो कॉन्केव लेंस है ना, पहली बात तो वर्चुअल और दूसरा इरेक्ट, ये आपका रिक्वायर्ड आंसर है। नेक्स्ट कहता है give two characteristic of the virtual image formed by a convex lens. Convex lens की बात बोल दी ना, तो ओके, सो पहले तो होगा मैग्नीफाइड, मैग्नीफाइड, दूसरा इरेक्ट, ठीक है। नेक्स्ट, सो इस क्वेश्चन में कहता है कि in each of the following cases, uh, where must an object be placed in front of the convex lens so that the image formed is at infinity. तो at focus of same size, मतलब at 2f1, inverted and enlarged between f1 and 2f1, upright and large between f1 and optical center. तो ये है इसका रिक्वायर्ड आंसर। फिर वो कहता कंप्लीट द फॉलोइंग टेबल, कहता कॉन्वेक्स है between optical centre and focus, nature of the image, uh, virtual होगा, एंड इरेक्ट होगा। Size of the image magnified, magnified होगा। कॉन्वेक्स एट फोकस है ना, तो ये हो जाएगा real and inverted, highly magnified, highly magnified. अच्छा नेक्स्ट क्या था, कॉन्केव में जब ऑब्जेक्ट को हम इन्फिनिटी पे रखते हैं, ठीक है, इन्फिनिटी पे, तो क्या होगा, पहली बात तो virtual and erect, highly diminished, highly diminished. अगला वो कहता है कि कॉन्केव में एट एनी डिस्टेंस, तो वर्चुअल इरेक्ट तो आएगा ही, इरेक्ट तो आएगा ही, ठीक है, डिमिनिश्ड। तो ये इसका रिक्वायर्ड आंसर है। इस क्वेश्चन में कहता है कि state the change in the position, size and the nature of the image when the object is brought from infinity up to a convex lens और illustrate your answer by drawing the ray diagram. अरे ये कह रहा है कि अगर आपकी कोई भी ऑब्जेक्ट है, जैसे इन्फिनिटी से लेके ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में जब तक नहीं आता तब तक आप बताओ कि कितनी भी रे डायग्राम्स आपकी बनी है और इसके साइज में क्या-क्या इफेक्ट बनेगा। इस तरह क्वेश्चन नहीं आने वाला जिसके अंदर आपको हर एक रे डायग्राम बनानी पड़ जाएगी, नहीं, ऐसा नहीं आने वाला। हाँ, नेचर पता होनी बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब वो इन्फिनिटी पे होता है ऑब्जेक्ट तो एक डिमिनिश इमेज बनती है, जैसे ही वो मेरा बियॉन्ड टू एफ वन होता है तो थोड़ी सी मैग्नीफाइड होने लग जाती है, मतलब होती डिमिनिश्ड ही है बट उसका साइज थोड़ा बढ़ जाता है। जैसे टू एफ पे रखोगे तो सेम साइज का हो जाएगा, टू एफ और एफ वन के बीच में रखोगे थोड़ा इनलार्ज हो जाएगा, एफ पे रखोगे तो इन्फिनिटी में हाईली मैग्नीफाइड बन जाएगा। उसके बाद फोकस एंड, uh, ऑप्टिक सेंटर के बीच में रखोगे तो वर्चुअल बनता है, इरेक्ट होता है और मैग्नीफाइड इमेज बनती है। तो ये सब आपको पता होना चाहिए ऑफकोर्स, बट रे डायग्राम सभी की बनाने को नहीं आ सकती। उसके बाद कहता है कि कॉन्केव में क्या होगा, आपको पता है अच्छे से कि जैसे जैसे मेरा कोई भी, अ, ऑब्जेक्ट कॉन्केव की तरफ आता है वैसे वैसे उसका साइज बढ़ता रहता है, लेकिन उसका साइज हमेशा ऑब्जेक्ट के विद रिस्पेक्ट टू हमेशा कम होगा, ये बात हमेशा याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहता है कि complete the following sentences. An object is placed at a distance of more than, uh, 40 centimetre from the convex lens of focal length 20 centimetre, so the image formed is real, inverted and diminished. ठीक है, ये बियॉन्ड टू एफ वन वाला केस है बेटा आपका। An object is placed at a distance 2f from the convex lens of focal length f, अरे इक्वल टू और सेम साइज, इक्वल टू। फिर वो कहता है an object is placed at distance 5 centimetre from a convex lens of focal length 10 centimetre. देखो ना, आपको पता तो लग रहा है यहाँ पे कि ऑब्जेक्ट जो है वो ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में रखा जा रहा है, तो ये मैग्नीफाइड होगा, तो ये है आपका रिक्वायर्ड आंसर। नेक्स्ट कहता है ट्रू एंड फॉल्स, कहता कि a convex lens has a diverging action and a concave lens has a converging action. False, उल्टा होता है। Concave lens if kept at a proper distance from an object can form an real, uh, image. False, concave कभी भी रियल इमेज नहीं बनाता। A ray of light incident parallel to the principal axis of the lens passes undeviated after refraction. False, deviate करता अपने पास से। A ray of light incident at the optical center of the lens passes undeviated after refraction. हाँ ये ट्रू है आपका। A concave lens forms a magnified or a diminished image depending on the distance of the object from it. बिल्कुल, uh, false है आपका। Uh, magnified कभी भी नहीं बनाता, हमेशा वो diminished nature का होता है। तो ये है आपका रिक्वायर्ड आंसर। तो आज के लेक्चर के अंदर हमने एक्सरसाइज बी के जो बाकी क्वेश्चंस रह गए थे उनको हमने डिस्कस कर लिया है। आई होप आपको ये क्वेश्चंस और उनके जो आंसर्स है वो समझ में आ गए होंगे। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो please like it, share it and subscribe it. आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.